दस बयानों में केजरीवाल का नाम नहीं, और दस बयान जो केजरीवाल का जो के खिलाफ नहीं थे उस पे ईडी ने कहा इस पे भरोसा नहीं, भरोसा नहीं, भरोसा नहीं। और जैसे ही उसने 25 अप्रैल को Arvind Kejriwal के खिलाफ बयान दिया, उसकी बेल हो जाती है, उसकी बेल हो जाती है। अब ये Sarath Reddy जिसको भारतीय जनता पार्टी कहती है ये शराब का घोटालेबाज है, ये Sarath Reddy जिसको भारतीय जनता पार्टी कहती है शराब का बहुत बड़ा घोटालेबाज व्यक्ति है, ईडी कहती है शराब का घोटालेबाज है, उसको गिरफ्तार करती है, छह महीने जेल में रखती है, केजरीवाल के खिलाफ बयान लेने के लिए बार बार कहती है, दस बार वो कहता है नहीं नहीं नहीं, केजरीवाल से कोई मतलब और रिश्ता नहीं। दस बयान के बाद जब टूट गया और इसने केजरीवाल के खिलाफ बयान दे दिया, छह महीने की जेल के बाद इसको बेल हो जाती है। ये Sarath Reddy कौन है? असली घोटाला शुरू हुआ ईडी के जांच के बाद, भारतीय जनता पार्टी का शराब घोटाला, और पहली पेशगी और नजराना भाजपाइयों को कब पहुंचा? पांच करोड़ रुपए का, पांच करोड़ रुपए का पंद्रह नवंबर को पहली पेशगी और नजराना पांच करोड़ का पकड़ पहुंचा, और कुल पचपन करोड़ रुपए की रिश्वत, जिसको किंग पिन बताते थे, किंग पिन Sarath Reddy, उस किंग पिन ने पचपन करोड़ रुपए की रिश्वत भारतीय जनता पार्टी को दी, पचपन करोड़ रुपए की। मनी ट्रेल तो खुलेआम मिल गया, और वो मनी ट्रेल भी ऐसे पता नहीं चला, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की कृपा से पता चला जब उन्होंने कहा दिखाओ दिखाओ दिखाओ, तो 21 मार्च को शाम को छह बज के पचास मिनट पे मजबूरी में सारे डिटेल डालने पड़े वेबसाइट पे, बताना पड़ा कि ये Sarath Reddy है शराब का घोटालेबाज किंग पिन जिसको कह रही थी ईडी।
और जैसे ही छह बज के पचास मिनट पे भारतीय जनता पार्टी के शराब घोटाले का खुलासा हो जाता है, सात बज के चौदह मिनट पर मुख्यमंत्री के दफ्तर पे, मुख्यमंत्री के घर पे छापा पड़ जाता है। क्योंकि आप मीडिया में चर्चा करते हैं, आम आदमी पार्टी मुद्दा उठाती कि भाई शराब का घोटाला तो BJP ने किया है, 21 मार्च को शाम को छह बज के पचास मिनट पे इसका खुलासा हो जाता है, 55 करोड़ रुपए की रिश्वत भाजपा ने ली है, इस बात का खुलासा हो जाता है। उस खबर से ध्यान हटाना है, जनता का ध्यान भटकाना है। पहुंच गए केजरीवाल के घर और सात बज के चौदह मिनट पे छापा मार दिया। कहा गया ईडी के अधिकारियों को जाओ जल्दी, वरना तो हमारा घोटाला खुल गया है तो बड़ा गड़बड़ हो जाएगा। और ढाई घंटे की पूछताछ में जो 10 सम्मन दे रही थी ईडी, और हम कह रहे थे आम आदमी पार्टी को ये खत्म करना चाहते हैं, अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार करना चाहते हैं, वो बात सच निकली और अरविंद केजरीवाल जी को 2 घंटे की पूछताछ के बाद गिरफ्तार कर लिया गया।